Hello friends, welcome back to another video. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Dasska की तरफ से आने वाले एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर है D X four point two A के बारे में, जो कि एम्पलीफायर मार्केट में काफ़ी ज़्यादा धूम मचा रहा है और पॉपुलर है ये एम्पलीफायर। ज़्यादातर लोग इसे चार पंद्रह के सेटअप में यूज कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स ये एम्पलीफायर निकाल के दे रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस एम्पलीफायर का प्राइस हमें मार्केट में कितना देखने को मिल सकता है, साथ में करेंगे इस एम्पलीफायर का लोड कैलकुलेशन और बात करेंगे इस एम्पलीफायर के स्पेसिफिकेशंस की। तो उससे पहले अगर आप हैं इस चैनल पे नए तो कर लीजिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी ऑल में सेट कर लीजिएगा। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के ऊपर। तो इस एम्पलीफायर का लुक आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिल जाता है, जिसमें कि आपको फ्रंट सेक्शन में दो वॉल्यूम्स के नोब्स मिल जाते हैं और साथ में उनके लाइटिंग इंडिकेटर, जो कि दोनों चैनल के लिए पर्टिकुलर आपको वॉल्यूम्स नोब्स और उनके लाइटिंग इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। में एक पावर ऑन ऑफ का स्विच भी इस एम्पलीफायर में मिल जाता है। साथ में आपको नीचे ब्रांडिंग दिख रहा होगा Dasska D X four point two A और ऊपर में मेंशन किया है टू चैनल प्रोफेशनल एम्पलीफायर। साथ में आपको एम्पलीफायर के टॉप ऑफ भाग पे यानी कि ऊपर के तरफ आपको देखने को मिल रहा होगा Dasska का ब्रांडिंग, जो कि एक लेज़र प्रिंटिंग के द्वारा किया रहता है। ये ब्रांडिंग, ये स्टिकर नहीं होता है। तो ओरिजिनल एम्पलीफायर का पहचान करने में भी आपको हेल्प मिलेगा इससे। अगर बात करें बैक सेक्शन की तो उसमें आपको bridge mode, parallel mode, stereo mode सब कुछ आपको देखने को मिल जाता है और साथ में सेटिंग्स भी आपको मिल जाते हैं जो एम्पलीफायर में होते हैं नॉर्मली। और साथ में इस एम्पलीफायर में आपको क्रॉसओवर भी देखने को मिलता है दोनों चैनल के लिए। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के आउटपुट की और साथ में देखेंगे कुछ स्पेसिफिकेशंस जो कि ज़रूरी होते हैं हमारे लिए। तो अगर बात करें इस एम्पलीफायर के आउटपुट की पहले तो, तो एट ओम्स में बारह सौ वाट का पर चैनल आउटपुट ये एम्पलीफायर निकाल के दे देता है। फोर ओम्स में सोलह सौ वाट का पर चैनल आउटपुट ये एम्पलीफायर निकाल के दे देता है और टू ओम्स में बाईस सौ पचास वाट का पर चैनल आउटपुट ये एम्पलीफायर निकाल के दे देता है। साथ में इस एम्पलीफायर में अगर ब्रिज आउटपुट की बात करें तो एट ओम्स में बत्तीस सौ वाट का आउटपुट और फोर ओम्स में अड़तालीस सौ वाट का आउटपुट ये एम्पलीफायर निकाल के दे देता है। डैम्पिंग फैक्टर की बात करें तो एक हज़ार पचास मिल जाता है इस एम्पलीफायर में, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो इस एम्पलीफायर में आप बेस का भी यूज कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपको डैम्पिंग फैक्टर का काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इस एम्पलीफायर के क्लास की तो क्लास एच का है ये एम्पलीफायर। नेट वेट की बात करें तो तैंतीस के जी का ये एम्पलीफायर रहता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि अगर हम इस एम्पलीफायर को लेते हैं तो हम बेस कितने वाट तक के चला पाएंगे और टॉप कितने वाट तक के चला सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम टॉप से रिलेटेड कि इस एम्पलीफायर पे हम टॉप किस टाइप से रन करवा पाएंगे। तो सबसे पहले बात करें फोर ओम्स की, तो फोर ओम्स में ये एम्पलीफायर 1600 वाट का आउटपुट निकाल के दे देता है। तो आप इस पे इजीली 1500 से 1600 वाट के दो टॉप यूज कर सकते हैं, यानी कि पर चैनल पे एक एक टॉप आप लगा सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा अच्छा रिस्पॉन्स चाहते हैं तो 1400 वाट तक के टॉप आप इसमें लगाइए, थोड़ा सा हेडरूम रहेगा तो आपको क्लियरिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। अगर बात करें चार टॉप के लिए, तो चार टॉप आप इसमें 1000 वाट के चार टॉप यूज कर सकते हैं। तो 2250 वाट का आउटपुट एम्पलीफायर टू ओम्स पे देता है, तो आप इस पे इजीली 1000 वाट के चार टॉप चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। इजली ये एम्पलीफायर इतना लोड हैंडल कर लेगा। काफ़ी अच्छा है ये एम्पलीफायर और टू ओम्स पे भी स्टेबल वर्क करता है, तो आप इस पे इजली इस टाइप के लोड दे सकते हैं। तो अगर बात करें बेस के लिए, तो ब्रिज मोड पे तो आप बेस चला ही सकते हैं इस एम्पलीफायर के वाटेज के हिसाब से। अभी हम बात करेंगे इस एम्पलीफायर पे स्टीरियो मोड पे हम बेस किस टाइप से चलाएंगे। तो एट ओम्स की अगर बात करें तो आप 1200 वाट के दो बेस इस पे यूज कर सकते हैं, यानी कि सिंगल बेस आप इस पे दो चला सकते हैं 1200 वाट के, पर चैनल पे एक एक बेस आप चला सकते हैं। और अगर बात करें फोर ओम्स की, तो आप इस पे 800 वाट के चार स्पीकर चलाइए, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको सुनने को मिलेगा। चार स्पीकर कहने का मतलब ये है कि जो साढ़े छः सौ वाट के बेस आते हैं हमारे, या फिर साढ़े छः सौ वाट के स्पीकर के साथ जो बेस बनते हैं, या अगर बात करें कि 800 वाट के स्पीकर के साथ भी जो बेस बनते हैं हमारे चार इंच वॉइस कॉइल में, या फिर 1000 वाट के भी जो बेस होते हैं चार इंच वॉइस कॉइल में, उस टाइप के चार बेस आप इस पे इजीली यूज कर सकते हैं सिंगल। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स एम्पलीफायर बेस में भी आपको निकाल के दे देगा। डैम्पिंग फैक्टर इस एम्पलीफायर का काफ़ी अच्छा है, तो आपको ये एम्पलीफायर अच्छा पंच और वाइब्रेशन निकाल के दे देगा। तो चलिए अब करते हैं इसी के साथ इस वीडियो को एंड। मिलते हैं किसी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।